एक लोगों की मृत्यु हो गई, एक लोग जख्मी है।
आंदोलन करेंगे, यहाँ से लेकर बिहार तक करेंगे।
या तो बोल दो सारे बिहारी डूब के मर जाओ।
और जब हम मलबे में दब जाते हैं तो हमारे बच्चे कहीं भीख मांगने को तैयार हो जाते हैं।
नीतीश जी यही हाल होते रहेगा ये बिहार के बंदे का। आप जो रोज रोज इधर से उधर पलटी मारते रहिए, इधर से उधर पलटी मारते रहिए, हम लोग जो यही दब के मरते रहेंगे।
नमस्कार, मेरा नाम हसन रजा है और आप देख रहे हैं तेज़ तर्रार। इस वक्त मैं मौजूद हूँ दिल्ली के मुबारकपुर में, जहाँ पर एक भीषण हादसा हुआ है। आप देख सकते हैं कि ये बिल्डिंग, यहाँ पर कुछ मजदूर काम कर रहे थे, तभी अचानक ये बिल्डिंग गिर जाती है और उसके बाद इसमें दबने की वजह से एक मजदूर की मृत्यु हो जाती है और एक लोग घायल, एक घायल हो जाते हैं। तो आइए यहाँ पे लोगों से बात करते हैं और जानते हैं ये, ये कैसे हादसा हुआ। अच्छा, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम राजकुमार राय है।
ये हादसा कब हुआ?
हादसा कल पाँच बजे हुआ है।
कैसे हो गया ये हादसा?
हादसा हो गया, ये जो पुराना बिल्डिंग था, इसमें हमारे जो विनय जी मजदूर था, वो यहाँ काम करने के लिए आया, उनको हादसा हो गया। अभी तक हमारे डेड बॉडी पाँच बजे ये घटना हुआ है, डेड बॉडी वहाँ गया है। इस पर जितना भी यहाँ के जो विधायक है, प्रशासन लोग भी है, जो भी है, सब जो है से मिली भगत से काम कर रहे हैं। हमारे वहाँ डेड बॉडी भी रखा हुआ है, जो बिल्डर है, जो ठेकेदार है, हम लोग जितना भी मजदूर है, अभी तक कोई भी पूछने के लिए नहीं आया है, कुछ भी नहीं हो रहा है। इसलिए हम लोग मजदूर आदमी है, बिहार के रहने वाला है। हम यही कहते हैं, केजरीवाल दिल्ली को सरकार है, मदन लाल कस्तूरबा विधानसभा के विधायक है। हम लोग बिहार के एक बिहारी सब पर भारी, एक बिहारी सब पर भारी। आज एक बिहारी मरे हैं, हम लोग को जितना भी बिहारी है रोड जाम करेंगे। आए वही जो नरेंद्र मोदी किसान अथी में आंदोलन किया था।
आपकी क्या मांग है?
हाँ? हम जो मांग कर रहे हैं, मांग इसी कर रहे हैं जो उसको तीन बच्चे हैं, तीन बच्चे हैं, छोटा छोटा बच्चा है। हम लोग को यही मांग है जो उनको आर्थिक सही मिलना चाहिए।
आर्थिक सही सही सहायता
ये मकान मालिक से मिलना चाहिए या सरकार की तरफ से मिलना चाहिए?
मकान मालिक हो चाहे सरकार से हो चाहे किसी से मिलना चाहिए, हमको मुआवजा मिलना चाहिए।
सरकार की तरफ से भी मिलना चाहिए, मकान मालिक से भी मिलना चाहिए।
हम लोग को यही है, अगर नहीं मिलना, नहीं मिलता है तो हम लोग जितना भी लेबर डिपार्टमेंट है आंदोलन करेंगे, यहाँ से लेकर बिहार तक करेंगे। दिल्ली में है जितना तेरह सौ किलोमीटर चल के दिल्ली सरकार केजरीवाल के अंदर में काम करने के लिए, मजदूरी करने के लिए आए हैं। आए हमारा मजदूर मर गया तो जो भी मजदूर है, हम जीवित अभी है, इस पर आंदोलन करेंगे। हमको डेड बॉडी मिलेगा, चाहे रोड हो चाहे जहाँ भी हो, सबको हड़ताल करेंगे।
अच्छा, आप बताइए ये हादसा कैसे हो गया, कि, कैसे इमारत ये ढह गई?
ये इमारत जैसे पुरानी बिल्डिंग है, आपके सामने रखी हुई है। अब मजदूर काम करने आया, काम करने आया तो काम करने अभी अंदर की तुराई चल रही थी, बाहर का छज्जा गिर गया। ये लोग चाय पीने के लिए बाहर निकले, बाहर दब गए। ये हालात जर्जर हालात आप देख ही रहे हैं। तो मैं यहाँ पे कल से हूँ और कल से आज तक कोई नुमाइंदा ना ना दिल्ली सरकार का।
अच्छा, कितने लोग पहले बताइए कितने लोग इसमें जख्मी हुए और कितने लोगों की मृत्यु हुई?
एक लोगों की मृत्यु हो गई, एक लोग जख्मी हैं। दो।
और कुल मिला के कितने लोग यहाँ पे काम कर रहे थे?
और वो लेबर चौक
तीन चौक का लेबर था। जैसे हमें तीन आदमी की जानकारी है, औरों का पता नहीं है हमें, लेकिन तीन आदमी की जानकारी है।
तीन आदमी यहाँ काम कर रहे थे।
दो घायल है और एक की मृत्यु हो गई है, विनय यादव की। जो हम हमारे गांव में उनकी बहन ब्याही हुई है, वो हमारे मामा लगेंगे दूर की रिश्तेदारी में।
आप उनके क्या लगते हैं?
हाँ,
तो अब आपकी क्या मांगे?
हमारी मांगे हैं जैसे उनके तीन छोटे छोटे बच्चे हैं तो उनको सही मुआवजा दिया जाए प्रशासन की तरफ से, मकान मालिक की तरफ से, सरकार की तरफ से। लेकिन दो दिन बीत गए, ना अभी तक एफआईआर हुआ है, ना एफआईआर हुआ, ना हमें एफआईआर की कॉपी मिली है, ना सरकार का कोई नुमाइंदा हमसे बात करने आया, ना मकान।
एफ I एफ आई आर क्यों नहीं हुआ?
अभी तक एफआईआर हुआ नहीं। कल शाम को जब हम गए तो हमें आज नहीं, अगले एक दिन बाद, मतलब तीसरे दिन हमें बुलाए एफआईआर की कॉपी ले जाने के लिए। वो भी एसएचओ साहब बोले मैं बात करूंगा आपसे। तो ये टाल मटोल चल रही है अभी तक।
तो अब आप लोग मिलकर जा रहे हैं क्या पुलिस स्टेशन?
हम कल शाम को गए थे, अभी सुबह मैं सवेरे पहले विधायक जी के यहाँ गया, विधायक जी बोले विधायक जी यहाँ नहीं है। फिर मैं पार्षद जी के यहाँ गया, पार्षद जी भी वहाँ नहीं मिले। मतलब सरकार के कोई नुमाइंदे ही हमें नहीं मिल रहे ढूंढने के बाद। इतना हम परेशान हैं, इतना मीडिया में हम इतना सिस्टम की तरह जा रहे हैं।
ये चैनल हमको बिहार तक जाना चाहिए
अभी अगर थोड़ी देर बाद आपसे बात करने के बाद हम लोग थाने जाएंगे, फिर पूछेंगे एसएचओ साहब से क्या एफआईआर हुआ कि नहीं हुआ, एफआईआर की कॉपी हमें दिया जाए। वो भी अभी तक कोई इसका पता नहीं है।
बताया जा रहा है कि आप लोगों ने छुट्टी की है आज, किस लिए छुट्टी की है आप?
टोटल।
जी पूरे छुट्टी की है पूरे।
जब भी मजदूर के साथ ऐसी घटना होगी और मजदूर मजदूरी करते हुए मरेंगे तो छुट्टी तो करनी पड़ेगी ना साहब। इतने दूर से हम आए हैं अपने बाल बच्चे को पोसने के लिए, ग्यारह सौ, बारह सौ, कोई पंद्रह सौ किलोमीटर से आया है और किसी भी मजदूर का ना प्रशासन की तरफ से, ना हमारी मिनिस्ट्री मजदूर की जो मिनिस्ट्री है, लेबर मिनिस्ट्री, उसके तरफ से, और ना ही जिसका बिल्डिंग हम बनाते हैं सारे मजदूर, उनकी तरफ से कोई सेफ्टी मुहैया कराई जाती है। जब ये बिल्डिंग टूट रही थी उन्हें प्रॉपर जो है सेफ्टी किट दिया जाता, ये टोपी हेलमेट दिया जाता, मालिक देते लाकर। जब उनकी इतनी महंगी बिल्डिंग बन रही है ना, तो आज तक हमें कोई किसी भी मजदूर को, चाहे कोई भी काम करता, बस चढ़ा दिया जाए, करो करो, तोड़ो तोड़ो, जो होगा देखेंगे। अब आज दो दिन हो गया, हमारे लाश आदमी हमारा डेड हो चुका है, दो दिन से हॉस्पिटल में है।
कौन से हॉस्पिटल में?
जो सफदरजंग का ट्रोमा सेंटर है एम्स का, उसमें है और ऑन the spot जो है डेथ हुआ है। अभी तक ना तो हमारे पास कोई मालिक आया, ना किसी का मालिक का कोई आदमी आया है, ना उनकी तरफ से कोई कॉल आई है कि हाँ भैया तुम हमें जो है तुम्हें कुछ मुआवजा देंगे, जो इनके बच्चे हैं उनका भरण पोषण के लिए आर्थिक कुछ भी सहायता करेंगे। जब कोई नहीं आएगा तो मजबूरन में हमें प्रशासन के पास ही जाना पड़ेगा, यहाँ के नेता के पास ही जाना पड़ेगा, मिनिस्ट्री के पास ही जाना पड़ेगा। हम किसके पास जाएंगे? अब वो तो रहा नहीं, उसके पाँच साल का सात साल का छोटे छोटे तीन बच्चे हैं, अकेली वाइफ है, अब उसका कौन भरण पोषण करेगा? कोई नौकरी तो है नहीं, रोज़ मजदूरी करते थे, रोज़ की तरह मजदूरी करने आए और अब चले गए। तो कम से कम मालिकों तो चाहिए कि भाई हमारे पास आएँ, हमें फ़ोन करें। वे नहीं आ सकते, फ़ोन कर सकते हैं, उनके कोई आदमी हो उनको भेज सकते हैं कि भैया हम आपको इसके जो मुआवजा है, जो आर्थिक सहायता हम दे सकते हैं, उससे करें, बातचीत करें। अभी तक कोई बातचीत नहीं किया गया है, ना मालिक की तरफ से ना ही प्रशासन की तरफ से। कल पाँच बजे की घटना है, अब तक जो है एफआईआर की कॉपी हमें मिल जानी चाहिए थी। अभी तक ना तो कोई एफआईआर की कॉपी मिली है, ना ही प्रशासन का कोई पुलिस वाला हमसे बयान लेने के लिए आया है, ना किसी की कॉल आई है। जबकि कई बार सुबह से हम वहाँ भी जा चुके हैं, माननीय विधायक जी के यहाँ गए, उस ऑफिस पे वे नहीं थे। फिर हम दूसरा मोहल्ला क्लिनिक वाला ऑफिस है वहाँ भी गए कि वहाँ पे भी हमसे उनकी मुलाकात हो जाए, वहाँ पे भी वो हमसे नहीं मिल पाए। तो ऐसे में तो बात बनेगी नहीं, जब इतनी दूर से मजदूर आए हैं तो उनकी भी तो सेफ्टी बनती है। इसमें मालिक को भी चाहिए कि जब भी वो काम कराएं तो हमें अपना जो भी किट है, जब इतना महंगा काम करा सकते हैं तो जो सेफ्टी किट होता है ना, शूज है, जैकेट है, हेलमेट है, हो सकता था अगर हेलमेट रहता, सेफ्टी शूज रहता तो ये हादसा मौत होने से टल के दुर्घटना में ही बदल सकता था, लाइफ तो बच सकती थी ना। तो ये चीज़ मिनिस्ट्री ऑफ लेबर से भी मैं चाहूँगा कि वे भी मजदूर के हक में करें। और एक छोटा सा जब जीवन बीमा सबको दे रहे हो तो हमारा डिपार्टमेंट, और आज इस, इस घटना के बाद मैं मिनिस्ट्री ऑफ लेबर को ये कहना चाहूँगा कि एक छोटा सा बीमा हम मजदूरों के लिए भी किया जाए। अगर ऐसा कोई आकस्मिक घटना होती है तो उसे एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट और एक केंद्र सरकार केजरीवाल के तरफ से भी कुछ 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 तो हमें मुआवजा मिलना चाहिए, क्योंकि हम मजदूर के ऊपर ही पूरी दिल्ली का नहीं, जितना भी ऑल ओवर इंडिया या ऑल ओवर वर्ल्ड जो भी कंस्ट्रक्शन वर्क होता है, हम ही मजदूर लोग करते हैं और लास्ट में हम मलबे के नीचे दब जाते हैं। हमारी कहानी एक दो दिन बाद ख़त्म हो जाती है, ना प्रशासन सुनता है, ना वो कॉन्ट्रैक्टर सुनता है जिसके अंडर में हम काम करते हैं, और ना वो सुनता है जिसका हम मकान बनाते हैं। जब हम मकान बना देते हैं तो वो ऐशो आराम से रहते हैं, हम कल फिर सड़क पर घूमते हैं, और जब हम मलबे में दब जाते हैं तो हमारे बच्चे कहीं भीख मांगने को तैयार हो जाते हैं। कोई
कोई भी नहीं सुनता।
सुनिए,
अरे कोई भी नहीं सुनता है। नहीं नहीं सुन, मकान मकान बन जाता है उसका बाद कोई नहीं सुनता है। सर हम मैं मकान बन जाता है कोई भी नहीं सुनता है। ठीक है हमें यह बोले ही है। ठीक है तो मतलब हम मकान बन जाता है वो हमारा कोई नहीं सुनता है।
अब आप लोग क्या करने वाले हैं?
हम लोग का भैया मांग है, हम लोग हम हमारा हमारा सबसे पहला जो मांग है, हमारा
आप लोग क्या करने वाले हैं?
हम लोग ढोलाई वाले हैं।
क्या करने अब इस
हमारा सबसे हमारा सबसे पहला मांग तो मालिक से है जिसकी ये बिल्डिंग थी, वे हमसे संपर्क करें, वे हमें आश्वासन दिलाएं कि हमारे परिवार को जिस जो क्षतिग्रस्त हुआ है उसको मुआवजा देंगे। अगर वे हमसे मुआवजा दे रहे हैं तो हम वहीं तक सिमट जाएंगे, नहीं तो मजबूरन हमें प्रशासन के पास जाना पड़ेगा, क्योंकि जब तक हम वे हमें मुआवजा नहीं देंगे तो हमें अपने हक की लड़ाई करनी पड़ेगी और प्रशासन तक जाना पड़ेगा। इसलिए सबसे पहले हमारा मालिक से ही हमारा निवेदन है कि वे हमें आएँ, हमें फ़ोन करें या किसी भी तरीके से किसी व्यक्ति के माध्यम से संपर्क करवाएं और मुआवजे की जो है वे हमें आश्वासन दें। आज सिर्फ आश्वासन ही नहीं, मुआवजा भी अभी दिलवाएं, नहीं तो फिर हम आगे जाने के लिए मजबूर हैं।
हम ये कह रहे हैं, जैसे मान लीजिए अभी दो दिन बीत गया, अभी आज जैसे पोस्टमार्टम पोस्टमार्टम हो जाएगा, लाश कहाँ जाएगी नहीं जाएगी ये पूछने भी कोई नहीं आया आज तक। कहने का मतलब मेरा ये है, जो कम से कम प्रशासन को अगर मकान मालिक बंद है, भागा हुआ है, तो 24 घंटे से 24 घंटे होने चला, कहीं ना कहीं तो है, एड्रेस तो होगा। पर
आपने कॉल करने की कोशिश की?
किसको? मकान मालिक को? मकान मालिक का नंबर ही नहीं है हमारे पास। हम तो यहाँ खड़े खड़े देख,
किसी के पास तो होगा किस यहाँ पर।
मकान मालिक।
कोई कोई बताने को राजी नहीं है। जो मकान मालिक कोई कहता है जैसे गुड़गांव रहता, अब आप अच्छी तरह जानते हैं दिल्ली पुलिस चाहे तो दो मिनट में ढूंढ के ले आए मकान मालिक को, लेकिन प्रशासन बिल्कुल ही इस पे काम करना नहीं चाहती, हमसे मिलवाना भी नहीं चाहती। मान लीजिए ये मजदूर है, अभी पोस्टमार्टम के लिए गया है, उनका भाई वहीं है, पोस्टमार्टम के बाद अगर लाश देते हैं तो लाश जलाने के पैसे तक उनके पास नहीं है, तो उनको कम से कम मिलना चाहिए ना। प्रशासन को आगे आना चाहिए, प्रशासन इस बीच में नहीं आ रहा, प्रशासन को भी आगे आके हाथ बटाना चाहिए। ये मजदूर हैं, इस देश के मजदूर हैं, लेकिन सोच आज भी वही है, सोच वही है, तो इनको सोच बदलना चाहिए, आगे आना चाहिए। मानवता बहुत बड़ी चीज़ है, पहले मानवता, उसके बाद मान लीजिए जितना उनको जो सक्षम हो, जिस हिसाब से सरकार भी कुछ हेल्प कर दे, कुछ इस तरीके का मुआवजा दे के उनको कम से कम मुआवजा तो देना चाहिए ना, लेकिन अभी तक कोई बात करने को राजी नहीं है।
नीतीश जी यही हाल होते रहेगा ये बिहार के बंदे का। आप जो रोज रोज इधर से उधर पलटी मारते रहिए, इधर से उधर पलटी मारते रहिए, हम लोग जो यही दब के मरते रहेंगे। अगर शर्म है तो डूब के मर जाओ, ले तो हम लोग को कोई रास्ता दो, ठीक है, ले तो कोई धंधा पानी करो, नहीं तो डूब के मर जाओ आप। मेरे विचार से आप डूब के मर जाओ तो अच्छा होगा मेरे लिए, बिहार के लिए। शर्मनाक हरकत बंद करो आप, या तो किसी को और को रास्ता दो, मुझे हम लोग के लिए ये, ये रास्ता दो।
रोज रोज डूब के मरने से अच्छा, दब के मरने से अच्छा है एक ही बार मर जाए, या तो बोल दो सारे बिहारी डूब के मर जाओ।
आप नीतीश कुमार से क्या चाहते हैं?
कोई रोजगार दे सबको, ये दब के मरने से अच्छा है रोजगार दे मुझे। कल को मैं ले जाऊंगा, इधर इधर ले आऊंगा, वही रोजगार करूंगा ना। बीवी है ना बच्चे हैं, जो दब के मर गया आज कोई है मेरा, कोई कौन देखने वाला है?
वो तो बोल रहे हैं कि लाखों लोगों को नौकरी दिया है।
नौकरी कौन दिया? नौकरी दिया तेजस्वी अठारह साल मरवा रहा था क्या? अठारह साल था। आज आज नौकरी सत्रह महीना में दिया तेजस्वी, अठारह साल से क्या कर रहा था?
आप लोगों को किस तरह की नौकरी चाहिए?
नौकरी किसी विभाग में हो, झाड़ू मारना पड़े, कुछ भी करे, लेकिन बिहार में मुझे कोई जुगाड़ दे। अठारह सत्रह साल से क्या कर रहे थे? झक मार रहे थे। आज करे नौकरी दिया, नौकरी नौकरी तेजस्वी दिया, ये क्या झक मार रहे थे? देना होता तो सत्रह साल बच्चों दस दस लाख दिया तो कितना होता है आपको पता है? दस चौक चालीस लाख नौकरी होता। आज तक झक मार रहे थे क्या? अगर शर्म आया है तो आप डूब के मर जाओ, तो बोल दो पूरा बिहारी डूब के मर जाएगा।
तो हमने यहाँ पे मौजूद कुछ मजदूरों से बात की और जाना कि ये हादसा करीब साढ़े चार बजे हुआ था और ये हादसा ये बड़ा जो है ये चीज़ दिख रहा है इसके गिरने की वजह से हुआ, जिसकी वजह से एक मजदूर की मृत्यु हो गई और एक घायल हो गया। यहाँ पर करीब बोल रहे हैं कि चार लोग काम कर रहे थे, दो लोग चाय लेने गए थे जिसकी वजह से उनको कोई चोट नहीं आए। यहाँ पर मौजूद मजदूर मांग कर रहे हैं कि उन्हें उचित मुआवजा दिया जाए, चाहे मकान मालिक दे या फिर सरकार दे। इस खबर के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट करके बताएं। कैमरामैन आंसू के साथ मैं हसन रजा।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके साथ ही हमारे चैनल तेज़ तर्रार को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।